वहीं श्रीनगर के रामबन जिले में लगातार बारिश होने के कारण पत्थर गिर रहे हैं, जिसके कारण जम्मू कश्मीर नेशनल हाईवे बंद हो गया है। राजमार्ग बाधित होने पर यात्रियों को खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं आईएमडी के अनुसार आने वाले दो दिनों तक बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। श्रीनगर नेशनल हाईवे को बंद हो जाने के बाद अधिकारियों ने यात्रियों को अपनी यात्रा शुरू करने से पहले ट्रैफिक कंट्रोल रूम से संपर्क करने का सुझाव दिया है। लगभग 300 किलोमीटर लंबी सड़क चारों ओर से घिरी घाटी के लिए कश्मीर की जीवन रेखा है। सभी आवश्यक वस्तुएं इस राजमार्ग से घाटी में लाई जाती हैं। बनिहाल और रामबन शहर के बीच इस राजमार्ग का विस्तार सबसे संवेदनशील हिस्सा है। भूस्खलन, पत्थर गिरने, जमीन धंसने की समस्या के कारण अक्सर राजमार्ग अवरुद्ध हो जाता है। यहाँ एक बार रास्ता बंद होने के बाद फिर से चालू करने में समय लगता है।